नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगा कि अगर आपके पास कोई image file है, photo file है, उसको आप animation में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे कि डेमो के तौर पर मैं आपको यहाँ पे एक दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे मेरे पास कोई ये फाइल है, ठीक है, इस वाला जो इमेज है ना, मैं इसका आपको animation करके दिखाऊँगा। मतलब ये animation जो होगा वो आपको चलते हुए दिखेगा, डांस करते हुए दिखेगा, या फिर और जो भी जितने भी हम animation के थ्रू कर सकते हैं वो सब मैं आपको यहाँ पे करके दिखाने वाला हूँ। और इसके लिए हम कोई भी ऐप इस्तेमाल नहीं करेंगे दोस्तों। तो इस ये सब जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले कोई भी इमेज को आपको animation में कन्वर्ट करने के लिए वो जो इमेज है आपके पास जेपीजी फाइल में होनी चाहिए। ओके, ये इमेज जो है मेरी जेपीजी फाइल में है। आपको क्या करना है, क्रोम ब्राउजर को खोल लेना है और क्रोम ब्राउजर पे आपको इस प्रकार से सर्च करना है एनिमेटेड ड्राइंग। ओके, इस प्रकार से आप सर्च करोगे ना दोस्तों तो आपको ये यहाँ पे एक वेबसाइट आपको मिल जाएगी। एक नंबर की जो लिंक है ना, इस पर आपको टैप कर लेना है। अब ये जब भी आप इस पर टैप करोगे तो इस प्रकार से ये वेबसाइट दोस्तों खुलने वाली है। यहाँ पे खाली आपको उस इमेज को अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद आप उसको बहुत सारे animation यहाँ पे देख सकते हो। आप मैं यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करूंगा और जैसे ही गेट स्टार्टेड पे क्लिक करूंगा ना दोस्तों, यहाँ पे अपलोड इमेज इस प्रकार से ये आपको यहाँ पे कहेगा। अब आपको यहाँ से दोस्तों एक image file जो है इसको मैं यहाँ से ले लेता हूँ। उसके बाद मैं डन पे क्लिक करूंगा। ओके, यहाँ पे हमारी वो image file आ चुके हैं। हमें यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। अब जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेगा ना तो ये यहाँ पे इसने क्या किया, थोड़ा सा स्कैन कर लिया। हमें एग्री करना है इनके टर्म्स एंड कंडीशन को। ओके, आपको यहाँ पे जो है थोड़ा सा इमेज को थोड़ा सा बड़ा कर लेना है या फिर आपके हिसाब से जो भी इमेज है इसको आप एक बार यहाँ पे सेट कर लीजिए। उसके बाद हम फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर लेते हैं और ये इमेज को स्कैन करने वाला है। अब स्कैन करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम फिर से नेक्स्ट कर लेंगे। ओके, नेक्स्ट करने के बाद यहाँ से आप इस जो इतना जितना भी ड्राइंग एरिया है ना दोस्तों, यहाँ से आप इसको चेंज कर सकते हो। जैसे कि मान लीजिए यहाँ से मैं ऊपर भी ले सकता हूँ कुछ, यहाँ से इस, इस ये जो एंगल्स है ना दोस्तों, इसी के माध्यम से ये यहाँ पे animation होने वाला है। हम फिर से हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। Your animation should be ready soon इस प्रकार से ये यहाँ पे दिखा रहा है आपको। जो भी देखिए यहाँ पे ये जो बाय डिफॉल्ट animation है कुछ इस प्रकार से आ चुका है। हम नीचे स्क्रॉल करेंगे ना तो यहाँ पे बहुत सारे animation जो है वो आपको मिलने वाले हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे इस वाले animation पे क्लिक कर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार से देखिए ये यहाँ पे हाथ कर रहा है। अब यहाँ से हम और भी ले सकते हैं, जैसे कि इस प्रकार से animation में ले लूंगा तो इस animation को यहाँ से ये क्या करेगा, ठीक है, ये इसके लिए काम नहीं करता इस प्रकार से बता रहा है, लेकिन दोस्तों आपका काम यहाँ पे होने वाला है। ठीक है, हम यहाँ से फिर से मैं यहाँ पे गो टू होम पेज पे क्लिक कर लेता हूँ। कुछ एरर यहाँ पे आ चुका है। मैं अपलोड photo पे फिर से क्लिक करके फिर से एक अपलोड photo कर लेता हूँ। ओके, और यहाँ पे नेक्स्ट करूंगा। फिर से ये क्या करेगा, फिर से स्कैन करेगा, आपको एग्री पे क्लिक कर लेना है। कुछ इस प्रकार से यहाँ पे इसको इमेज को बड़ा कर लेगा। नेक्स्ट पे क्लिक करना है और हमारा दोस्तों यहाँ पे काम बनने वाला है।
ठीक है, आपको खाली नेक्स्ट करना है या फिर animation को चूज कर लेना है। फिर से नेक्स्ट करता हूँ और यहाँ से दोस्तों हमारा काम यहाँ पे बनने वाला है। अब हमें इसको डाउनलोड कर लेना है। हम शेयर पे क्लिक करेंगे और आप यहाँ से इसको जो है ना दोस्तों आप ईमेल भी कर सकते हो। जीमेल पे मैं इसका एक लिंक ले लूँगा। ठीक है, मेरा वेब यहाँ पे animation का कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। मैं यहाँ से मेरा ईमेल आईडी जो है दोस्तों यहाँ से ले लेता हूँ और मैं सेंड पे क्लिक कर लूँगा। ओके, अब मैं यहाँ से कहाँ से इसको डाउनलोड कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पे जो ईमेल होता है हमारा, ईमेल से मैं इसको डाउनलोड कर सकता हूँ। ठीक है, मेरा यहाँ पे सेंड पे होगा। ठीक है, मैं ईमेल जो है दोस्तों यहाँ पे ले लेता हूँ और यहाँ से हमारा सेंड पे जो ईमेल गया है ना दोस्तों, इस पे हम यहाँ से animation को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ से हमारा ये जो animation जो फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी। मैं आपको फाइल मैनेजर में भी जाकर यहाँ पे वीडियोस में आपको ये डाउनलोड हुई की हुई फाइल यहाँ पे दिखने वाली है। ठीक है, इस प्रकार से ये हमारी फाइल दोस्तों डाउनलोड हो जाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार से किसी भी image file को दोस्तों आप animation में कन्वर्ट कर सकते हो, उसको डाउनलोड कर सकते हो और अपने वीडियो में, अपनी क्रिएटिविटी में इसका इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों इस प्रकार के और टेक्निकल के ट्रिक्स देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, इस video को लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।